हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का मेरे YouTube channel the knowledge date में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड में आई हुई है वैकेंसियां। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो कि भारत सरकार यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट का एक उपक्रम है, इसमें आ गई हैं वैकेंसियां। डिग्री अगर आपके पास कंप्लीटेड है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और भी क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सारी चीजें मैं शुरू से लेकर के लास्ट तक आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये वैकेंसी बहुत ही अच्छी साबित होने वाली है जिन्होंने डिग्री बीए, बीई और बीटेक किया हुआ है। तो यहां पर आप हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की वेबसाइट खुली हुई देख रहे होंगे। आपको इस वैकेंसी के बारे में जानकारी इसके करियर सेक्शन पर जाकर के मिलेगी। इस वेबसाइट पर आपको कैसे पहुंचना है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और यहां पर सामने आपको दिख रहा होगा H A L dash India dot co dot in पर जाकर के आपको इस वेबसाइट पर पहुंच जाना है। करियर के सेक्शन पर यहां पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप करियर के सेक्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने जितनी भी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड में वैकेंसियां आती हैं वो सामने आपके सारी विजिबल हो जाएंगी। हम बात करने जा रहे हैं डिजाइन ट्रेनी और मैनेजमेंट ट्रेनी टेक्निकल इस वैकेंसी की जो अभी अभी 17 मार्च को रिलीज हुई है। यहां पर selection of design trainee, management trainee, technical advertisement number के साथ में लिंक दिया हुआ है। 17 मार्च इसकी कमेंसमेंट डेट है और 5 अप्रैल तक ये एक्टिव रहेगी वैकेंसी। आपको यहां पर क्लिक करके सारी जानकारी मिल जाएगी। मैं शुरू से लेकर के लास्ट तक आपको सारी जानकारी बताऊंगा और आपको यह भी बताऊंगा कि फॉर्म किस तरीके से फिलअप करना है, क्या उसमें ध्यान रखने वाली चीजें हैं। यहां पर देखिए डिवीजन दिया हुआ है HAL corporate office, job posting information, selection of design trainee, management trainee, technical का यहां पर जो जॉब पोस्टिंग होगी वो ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी हो सकती है। 17 मार्च 2021 से स्टार्टिंग इसकी हो गई है, 5 अप्रैल तक रहेगा। यहां पर क्लिक here to view का सेक्शन है, जैसे ही आप इसमें करेंगे यहां पर एक संक्षिप्त विज्ञापन आ जाएगा, विस्तृत विज्ञापन आ जाएगा, एफएक्स सेक्शन आ जाएगा और जो आपके मेडिकल चीजें हैं वो आ जाएंगी। मैं आपको सारी चीजें शुरू से लेकर के लास्ट तक बताने वाला हूं। पहले मैं इसका संक्षिप्त विज्ञापन आपके सामने खोल देता हूं। मैनेजमेंट ट्रेनी टेक्निकल और डिजाइन ट्रेनी, इस दोनों की वैकेंसी है। 40 वैकेंसी और 60 वैकेंसी है। आपने इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, मेटलर्जी या कंप्यूटर साइंस में अगर बीटेक किया हुआ है, डिप्लोमा करके बीटेक किया हुआ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डिजाइन ट्रेनी के लिए भी आप इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, एरोनॉटिकल किसी में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। दोनों का यहां पर पे ग्रेड सेम है, दोनों में से किसी एक पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन डेट 17 मार्च से स्टार्ट हो गई है। अब मैं चलता हूं इसके विस्तृत विज्ञापन पर और बता देता हूं कि क्या इसकी जरूरी चीजें हैं। देखिए, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो इसका advertisement नंबर है, आपको समय समय पर यह advertisement चेक करता रहना पड़ेगा क्योंकि इसी advertisement के अगेंस्ट आपको ये जॉब अप्लाई करनी है। तो यहां पर देखिए आर एन डी सेक्शन ने इसके एक नोटिफिकेशन रिलीज किया हुआ है जिसमें यहाँ पर मांगा गया है डिजाइन ट्रेनिंग और मैनेजमेंट ट्रेनिंग का एप्लीकेशन मांगा गया है। और इसकी जो बेसिक है वो बेसिक सैलरी इसकी चालीस हजार है, चालीस हजार इसकी पे बेसिक होगी। अब मैं शुरू से लेकर के लास्ट तक आपको बताऊंगा। डिजाइन ट्रेनिंग की टोटल साठ पोस्ट है और मैनेजमेंट ट्रेनिंग की चालीस पोस्ट है, जिसमें रिजर्वेशन भी है। सारे रिजर्वेटेड कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बेंचमार्क डिसेबिलिटीज वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ओबीसी कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। सभी को अपना सर्टिफिकेट यहां पर देना पड़ेगा और सर्टिफिकेट देना बिल्कुल मस्ट है। देखिए सारी वैकेंसीज जो भी है पर्सन विद डिसेबिलिटीज पर्सन के लिए रिजर्वेटेड है। अब पोस्ट का नाम मैं बता देता हूं और आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में आपको बता देता हूं। डिजाइन ट्रेनिंग के लिए एरोनॉटिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल में आपके पास बीटेक है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए electrical, electronics, computer science, mechanical में बीटेक है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मेटलर्जी में है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देखिए और जो इसकी सब ब्रांचेस हैं, एरोनॉटिकल की सब ब्रांचेस मतलब एरोनॉटिकल, एरोस्पेस, इलेक्ट्रिकल की sub branches electrical, electrical and electronics, electrical and instrumentation, electronics, electronics and communication, instrumentation and control, instrumentation and electronics, applied electronics and instrumentation, electronics and instrumentation, electronics and telecommunication. Actually में सभी स्टेट्स में जो बीटेक है वो अलग अलग ट्रेड का अलग अलग नाम दिया गया है, लेकिन सभी का सिलेबस लगभग सेम रहता है, इसलिए सब ब्रांचेस में आपने किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आपने किया है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Mechanical, mechanical and industrial engineering, mechanical and production, electrical and electronics, electrical, electrical and instrumentation, electronics की सारी सभी sub branches, electronics and communication, instrumentation and control, applied electronics, electronics and instrumentation अगर इसमें है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। मेटलर्जी की कोई सब ब्रांच है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर साइंस और आईटी से आपने किया है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से किया है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर साठ परसेंट मार्क्स आपके बीटेक में जरूरी होने चाहिए। किसके लिए? अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए, ओबीसी कैंडिडेट के लिए, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन कैंडिडेट के लिए, एससी एसटी और फिजिकली हैंडीकैप पीपल के लिए पचास परसेंट होने चाहिए और पचपन परसेंट होने चाहिए। मैनेजमेंट ट्रेनिंग और डिजाइन ट्रेनिंग दोनों के लिए यहाँ पर सारी चीज़ें बताई गई हैं। मैं आगे की बात करूं उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ पर इसका कैलेंडर क्या है। तो कैलेंडर के लिए हम सबसे नीचे चलते हैं और ये कैलेंडर देख लेते हैं। देखिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पंद्रह आवर से शुरू हो गया, यानी कि सत्रह अप्रैल से, सॉरी सत्रह मार्च से शुरू हो गया है और पाँच अप्रैल तक रहेगा। सत्रह मार्च से पाँच अप्रैल के बीच में आपको इस वैकेंसी को फिलअप कर देना है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर लेना है। एडमिट कार्ड आपके पंद्रह अप्रैल से डाउनलोड होने शुरू हो जाएंगे। ऑनलाइन टेस्ट चौबीस और पच्चीस अप्रैल को ऑनलाइन टेस्ट होगा। बहुत ही जल्दी ये वैकेंसी पूरी की जाएगी और जो टेस्ट का डिक्लेरेशन है वो सत्ताईस अप्रैल को ही हो जाएगा। चौबीस पच्चीस अप्रैल को टेस्ट होगा, छब्बीस अप्रैल का गैप होगा और सत्ताईस अप्रैल को आपके रिजल्ट ऑनलाइन यहाँ पर प्रदर्शित कर दिए जाएंगे। उसके बाद जिनका यहाँ पर सिलेक्शन होगा उनके लिए इंटरव्यू कॉल लेटर 4 मई से यहाँ पर डाउनलोड होने लग जाएगा। 17 से लेकर के 19 मई तक आपका यहाँ पर इंटरव्यू होगा और उसके बाद 21 मई को प्रोविजनली जितने भी सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनकी लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। 21 मई के बाद 22 मई को आपको अपॉइंटमेंट का ऑफर मिल जाएगा। 25 मई से लेकर के 1 जून तक आपका मेडिकल टेस्ट चलेगा और 17 जून से लेकर के 19 जून तक आपकी प्री जो ज्वाइनिंग जो फॉर्मेलिटीज़ है वो चलेगी। 21 मई से आपके पास, सॉरी 21 जून से आपका यहाँ पर तो वहाँ ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी और आप वहाँ के एक एम्प्लॉय की तरह गिन लिए जाएंगे। अब ये मैंने कैलेंडर की बात कर दी, अब जो इसकी ज़रूरी चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। बहुत ही ज़रूरी चीज़ें हैं, वीडियो को स्किप मत करिएगा। आप अगर इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो बिल्कुल भी ये चीज़ें बहुत सही से देखिएगा। अब देखिए, जिन्होंने यहाँ पर 5 साल इंटीग्रेटेड डिग्री की है रेजिडेंट डिसिप्लिन में, ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग में, वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बहुत लोगों ने डिप्लोमा प्लस इंजीनियरिंग किया होता है, वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल भी यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। मार्क्स है, सीजीपीए है, कुछ भी है, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Full time regular course will be considered. आपने पार्ट टाइम किया, डिस्टेंस education से किया है तो वो कहीं भी काउंट नहीं किया जाएगा, वो ऐसे लोग यहाँ पर अप्लाई नहीं करें। अब अब जो एज है आपके 28 साल होनी चाहिए, लेकिन उसमें ये जनरल और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए है। 5 साल की छूट दी गई है एस सी एस टी को, 3 साल की छूट दी गई है ओबीसी को, और फिजिकली डिसेबल पर्सन को यहाँ पर 10 साल की छूट दी गई है। यहाँ पर देखिए जो लोग ओरिजिनेटेड हैं जम्मू एंड कश्मीर से, उनको भी यहाँ पर अपर एज में छूट दी गई है 5 साल की। सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, एक्स सर्विस मैन वगैरह भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सारी छूट के बाद 55 साल की से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। अब पेमेंट आपको कैसे करना है, 500 रुपये का पेमेंट करना है आपको। बैंक अकाउंट नेम यहाँ पर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यहाँ पर दिया हुआ है और आप ब्रांच नेम भी आपको यहाँ पर दिया हुआ है। सारी चीज़ें दी हुई है, industry and financial branch, bank current account number दिया हुआ है, एफएससी कोड दिया हुआ है। इसी पर आपको एनईएफटी की पेमेंट कर देना है। पेमेंट की जो जानकारी है वो फॉर्म में आपको फिलअप कर देनी होगी। वो कैसे करना है ये भी मैं आपको बता दूंगा। एप्लीकेशन फीस एक बार आपने दे दी तो उसको रिफंड नहीं किया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है मैं आपको बता देता हूँ। रिटर्न होगा और इंटरव्यू होगा, उसके बाद में मेडिकल टेस्ट होगा और आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। जो ऑनलाइन टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, अलग-अलग इंडिया के अलग-अलग शहरों में इसका टेस्ट होगा। टेस्ट के वेन्यू में कोई चेंजेस आप नहीं कर पाएंगे। टेस्ट देने जाएंगे तो आपके पास वैलिड फोटो आईडी प्रूफ होना चाहिए, जिसमें driving licence, Aadhaar card, passport, PAN card, government issued ID card, ये सारी चीजें आपके पास होने चाहिए। अब मैं बता दूं जो एग्जामिनेशन होगा वो 2.5 घंटे का एग्जामिनेशन होगा, जिसमें मल्टीपल क्वेश्चन होंगे।
और आपका यहाँ पर देखिए पार्ट वन होगा, पार्ट वन में 20 मल्टीपल क्वेश्चन होंगे जनरल अवेयरनेस के। पार्ट टू होगा जिसमें 40 मल्टीपल क्वेश्चन होंगे इंग्लिश और रीजनिंग के। पार्ट थ्री होगा जिसमें 100 मल्टीपल क्वेश्चन होंगे इंजीनियरिंग के। तो यहाँ पर 100, 40 और 20 यानी कि 160 टोटल क्वेश्चन आएंगे। आप हिंदी या इंग्लिश दोनों में से किसी में भी अपनी चॉइस के हिसाब से इस एग्जामिनेशन को दे सकते हैं। कैंडिडेट जो भी शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे ऑनलाइन टेस्ट से इंटरव्यू के लिए one is to five ratio में सेलेक्ट किए जाएंगे, यानी कि जो वैकेंसी है उससे पाँच गुना ज़्यादा लोग बुलाए जाएंगे इंटरव्यू के लिए और वहां पर वो छांटे जाएंगे, वहां पर टेस्टिंग, वहां पर उनकी छटनी की जाएगी। फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी जिसमें पचासी परसेंट मार्क्स रिटर्न के होंगे और पंद्रह परसेंट मार्क्स इंटरव्यू के होंगे। सिर्फ आपको रिटर्न और इंटरव्यू के बेसिस पे सेलेक्ट किया जाएगा। प्री एम्प्लॉयमेंट मेडिकल स्टैंडर्ड भी आपके होने चाहिए, मेडिकली आप फिट होने चाहिए, जिसका वहां पर टेस्ट किया जाएगा। मेडिकली अगर आप फिट हैं तभी आप उसमें यहाँ पर सर्विस में अडॉप्ट किए जाएंगे। एक बहुत जरूरी चीज है यहाँ पर सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड आपको देना पड़ेगा। पांच साल का सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड होगा जो कि पांच लाख रुपए का होगा। मतलब आप ट्रेनिंग को एक्सक्लूड करने के बाद, ट्रेनिंग को कंप्लीट करने के बाद पांच साल आपको मिनिमम सर्विस में देने पड़ेंगे, अन्यथा आपको पांच लाख रुपए फीस दे करके वहां से जा सकते हैं। यानी कि सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड है पांच लाख का पांच साल के लिए। प्लेसमेंट और एमोल्यूमेंट्स मैं आप, आपको बता दूं, यहां पर चालीस हजार का इसका पे स्केल है जो आपको ट्रेनिंग के दौरान दिया जाएगा। बावन वीक की ट्रेनिंग है, यहाँ पर बावन वीक की ट्रेनिंग है, तो यहाँ पर बावन वीक की ट्रेनिंग के बाद आपको चालीस हजार का पे स्केल दिया जाएगा, जिसमें डीए मिलेगा, कैंटीन अलाउंस मिलेगा, सारी चीजें आपको मिलेगी सेंट्रल गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग। चालीस हजार का पे स्केल का मतलब है लगभग आपकी सेवेंटी फाइव या से लेकर के अस्सी हज़ार रुपए तक की सैलरी यहाँ पर बनेगी। लेकिन इसकी एक अच्छी चीज़ ये है कि चालीस हज़ार से एक लाख चालीस हज़ार का पे स्केल है, यानी कि आपकी एक लाख चालीस हज़ार तक बेसिक पे यहाँ पर जा सकती है। हाउस रेंट अलाउंस मिलेगा, कंपनी एकोमोडेशन आपको मिलेगा, परफॉर्मेंस रिलेटेड अकाउंट यहाँ पर अलाउंस मिलना है, कैफेटेरिया सिस्टम मिलना है, मेडिकल बेनिफिट्स मिलेंगे, प्रोविडेंट फंड मिलेगा, ग्रेचुटी मिलेगी, सुपर एनुएशन बेनिफिट मिलेगा, सारी चीजें सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग आपको मिलेगा। बिफोर रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन सारे कैंडिडेट्स को सारी चीजें सही से जान लेनी है। वैलिड ईमेल आईडी आपके पास होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए, पासपोर्ट साइज कलर्ड फोटो होनी चाहिए जो जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए, लेकिन एक सौ अस्सी केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। फॉर्म भी मैं आपको भर करके बता दूंगा। ट्रांजैक्शन डिटेल एप्लीकेशन फीस में यहाँ पर भरनी है, कैसे भरनी है ये भी मैं बता दूंगा। एक चीज़ खास यहाँ पर बताने वाली है कि आपको जो भी आपके जो educational क्वालिफिकेशन है वो इसकी क्लोजिंग डेट तक आपके पास होनी चाहिए, यानी कि अपीयरिंग कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाएंगे और ऑनलाइन ही आपको अप्लाई करना है। W W W dot H A L dash India dot co dot in पर जाकर के अप्लाई करना है। एलिजिबिलिटी जितनी भी है, क्वालिफिकेशन है, वो आपको एडिट ऑप्शन दिया जाएगा, एडिट आप कर पाएंगे, लेकिन उससे पहले ही आपको सही से फॉर्म भरना है कि एडिट करने की नौबत ना आए। 5 अप्रैल तक आपको ये सारी चीज़ें भर लेनी है। कैंडिडेट जो भी बी, बीटेक, बीएससी या इसके इक्विवेलेंट इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल जिसमें भी किए हैं वो एक ही पोस्ट के लिए यहाँ एलिजिबल होंगे, दोनों के लिए आप एलिजिबल नहीं होंगे। दोनों में से किसी एक ही पोस्ट को आपको अप्लाई करना है, या फिर मैनेजमेंट ट्रेनी या फिर design trainee, दोनों के लिए करेंगे तो आपका कैंडिडेचर पूरी तरीके से रिजेक्ट कर दिया जाएगा। बहुत ध्यान देने वाली बात है, दोनों पोस्ट के लिए आपको अप्लाई बिल्कुल भी नहीं करना है, एक ही के लिए आपको अप्लाई करना है। इंडियन नेशनल सिर्फ अप्लाई कर पाएंगे, part time correspondent distance education वो अप्लाई नहीं कर पाएंगे। जिन्होंने पार्ट टाइम किया है, करस्पॉन्डेंस से किया है, डिस्टेंस से किया है, यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। सीजीपीए है, मार्क्स है, कोई बात नहीं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो भी लोग गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, सेमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं या पब्लिक सेक्टर में काम कर रहे हैं, उनको प्रॉपर चैनल आना होगा और नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यहाँ पर प्रोवाइड करना पड़ेगा। उसके बाद में ही आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। जो candidate S C, S T, O B C, physically handicap person है, वो अपने कास्ट में बाद में चेंज नहीं कर पाएंगे, एक बार सेलेक्ट करने के बाद उसमें चेंज नहीं कर पाएंगे। अपॉइंटमेंट जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स का है, वेरिफिकेशन होगा और वेरिफिकेशन के बाद में ही आपको वहां पर परमानेंट किया जाएगा। इंटरनल कैंडिडेट जो HAL के हैं वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। 17, ये देखिए जो इसकी डेट है 17 मार्च से वो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर आपको एक बार इसे बताना होगा। तो mere submission of application will not be entitled, यानी कि पूरी फीस आपको पेमेंट कर देना है, उसके बाद में ही आपको पूरा ये आपका भरा हुआ माना जाएगा। तो if the information furnished by the candidate at any part found false और इनकम्प्लीट, तो आपका पूरी तरीके से कैंडिडेचर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो ज़रूरी चीज़ें हैं, मैंने आपको बता दिया है, पूरा समझा दिया है। कोई दिक्कत होगा तो वीडियो पे मेरे comment करके बताइएगा, नहीं तो फिर यहाँ पे H A L M T R E M T recruitment 2021 at the rate Gmail dot com के पर आप ईमेल करके भी पता कर सकते हैं। सारी चीज़ें सही से आपको जान लेनी है, उसके बाद में ही फॉर्म भर देना है। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल आइकन का बटन प्रेस करते समय ऑल सेक्शन को जरूर सेलेक्ट करिएगा। THE KNOWLEDGE DATE इसी तरीके से आपके लिए जॉब्स की सबसे पहली जानकारी, सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी लेकर के हमेशा आता रहेगा।